हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज हम आपके लिए लाए हैं मटर पनीर की भुजिया की रेसिपी। आप सभी लोग हमारी वीडियो को पूरा वॉच करिए। इसके लिए हमने लिए हैं थोड़े से मटर के दाने, पनीर ली है और प्याज, हरा मिर्च। तो हमने सब काट लिया है। प्याज को भी हमने अच्छे से कट कर लिया है और हरी मिर्च को भी हमने अच्छे से छोटा छोटा सा कट कर लिया है। इन सबको काटने के बाद हम गैस ऑन करेंगे और गैस पर हम कढ़ाई रख देंगे। कढ़ाई हमारी जब गर्म हो जाएगी तब हम इसमें डालेंगे सरसों का तेल। दो चम्मच के करीब हम इसमें सरसों का तेल डालेंगे और जब ये तेल हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा। और जीरा जब हमारा चटकने लगेगा तब हम इसमें डालेंगे कटे हुए प्याज और हरी मिर्च। इसको हम अच्छे से भून लेंगे। जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे छोटा छोटा सा जो हम काट के टमाटर रखे हैं, टमाटर को भी हम इसी में डाल के अच्छे से भून लेंगे। टमाटर हमारा जल्दी से गल जाए तो इसके लिए हम इसमें नमक डाल देंगे। स्वादानुसार आप नमक डालिए। नमक डालने के बाद आप इसको अच्छे से चला लीजिए। जब आपका ये टमाटर अच्छे से गल जाता है तभी आप इसमें सब्जियाँ ऐड करेंगे। तो देखिए हमारा टमाटर गलने लगा है और अब हम इसमें थोड़ी सी हल्दी भी हमने डाल दी है ताकि हमारी सब्जी में कलर आ सके। इसके बाद हम डाल देंगे मटर के दाने जो हमने छील के रखे हैं और इसको हम अच्छे से चलाने के बाद दो मिनट इसको हम ढक के पकाएँगे। दो मिनट के बाद हम फिर से ढक्कन को हटा लेंगे और इसको फिर से हम चलाएँगे तो हमारे मटर के दाने अच्छे से पक चुके थे। और हमने जो मैश करके पनीर लिया था वो पनीर भी हम इसको मैश करके डालेंगे। आप चाहें तो इसको कद्दूकस से भी मैश कर सकती हैं। जब कद्दूकस से आप पनीर को मैश करेंगी तो बहुत अच्छे से इसमें गांठें नहीं रहेंगी, ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगी। और अब आप डाल दीजिए मसाला। जो इसमें हमने मसाले ऐड किए हैं वो हमारे गरम मसाले थे जो हमने घर में बनाए थे। इसमें हमने धनिया, जीरा, लाल मिर्च पाउडर लिया है और इसमें हम नमक पहले से ऐड कर चुके हैं तो हम नमक नहीं डाल रहे हैं, नहीं तो हमारी सब्जी में नमक तेज़ हो जाएगा। एक से दो मिनट तक हम इसको ऐसे ही खुला पकाएँगे। तो ये सब्ज़ी खाने में बहुत अच्छी लगती है फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी होती है। आप इसको चावल के साथ खाएँ या रोटी के साथ खाएँ, आपको ये बहुत अच्छी लगेगी। कम समय में बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार होती है ये पनीर की भुजिया। तो आप लोग इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। जब ये हमारी सब्ज़ी अच्छे से पक जाएगी तब हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हरी धनिया कटी हुई। तो आपके पास धनिया हो तो आप धनिया भी ऐड कर दीजिए, अगर ना हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। Thank.